लोग को जैसे किष्णा दोस्तों स्वागत आपका आपका सीते से स्ट्रोलिजी में प्रिश्न ही ठूशी है जैसे हमेशा कहता हूं दोस्तों हम लोग आज एक बात करेंगे और इंपॉर्टन टॉपिक पे ट्रांस्फोर्मेशन हमारे जीवन में बदलाव यह बहुत इंपॉर्टन चीज है वीडियो को बहुत गहराई से और बड़े जो है वो ध्यान से समझिएगा तो आपको जीवन की अपनी काफी चीजें भी क्लियर होंगी दिशा भी समझ में तो काफी कुछ है इस वीडियो में वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक करिए कमेंट करिए सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं उसके लिए अतिया बाहर है अच्छा लगए तो वीडियो को शेर अवश्य करिएग जानना चाते हैं ग्रह कहां बैठे हैं क्या कर रहे हैं आने वाली दशाएं उनके साथ किस प्रिकार से बिहेव करने वाली हैं कौन से योग हैं उनकी पत्रिका में पत्रिका बनवानी है मुझे रिटिन पत्रिका हैंड रिटिन अवश्य मुझे संपर्ग कर सकते हैं मिरे न पेड होती है जोतिश विद्या सीखनी है जिनको निम्रालीजी सीखनी वास्तुषात्र सीखना स्वागत है अवश्च शीख सकते हैं इन्हीं नंबरों मेसेज करके वाट्साप करके इमेल के तुरू कोर्स का विवरन पर आप कर सकते हैं तो दोस्तों जो यह हमारे जीवन का बदलाव है यह हमारे जीवन का डारेक्शन है टांस्फॉर्मेशन है जीवन की हमारी गती है या हमारे जीवन का उर्जा या हमारे जीवन का स्त्रोथ सब किधर जाने वाला है या जा सकता है या हम किस तरफ से हमको वो एक जिसको कहते है ना कि एक पुश मिल लही है किस तरफ हमारे जीवन का तो यह मेजर आपको पॉइंट एक पता चलेगा देखिए इस वीडियो में इसमें देखिए है क्या हमारे लगन को और नवमान कुंडली को मैच करने की बात है यह बहुत सिंपल है देखिए लगन जिसमें हम पैदा होते हैं वह हमारे जीवन का बहुत important हिस्सा है हमारे जीवन का physical existence बताता है हम हैं लगन हमको वो बताता है हम क्यूं है वो नवमांज हमको बताता है नवमांज कुंडली जिसको हम लोग विभा के लिए भी प्रचलित है वो जाना जाता है लेकिन अगर इसको गहराई से देखा जाए तो हमारे जीवन की आत्मा से लेके परमात्मा तक के मिलन को ये नवमांज कुंडली बताती है और शास्तरों ने इसको बहुत महत्व दिया है हमारे पराशर रिशी ने सारे रिशियों ने इसको बहुत ही ज्यादा महत्व दिया है और कहीं कहीं तो नवमांज कुंडली को सिर्फ नवमांज कुंडली को बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट होती है उसके उपर भी मैंने देखी वीडियो नमाज कुंडली के उपर बनाएं है कहीं टॉपिक्स के उपर लेकिन यहां पर देखिए क्या पॉइंट है कि जो हमारा लगन है और जो हमारे नमाज तक की यात्रा है वह हमें क्या बताती है उससे आपको क्या पता चलता है मेजर आपका डियरेक्शन और आगे इसी कड़ी में दो तीन वीडियो में और बनाओंगा जिससे आपको या सबको यह समझ आ जाए या उनके life purpose, उनके direction, उनके धरम, जीवन में किस तरफ जा रहे हैं, क्या वो करने आए हुए हैं तो देखिए, यहां पे हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि मान लीजिए हमारा लगन है मेश और हमारी नवमान स्कुंडली में भी जो लगन है वो आगया मेश इसको कहते हैं वरगोत्तम लगन, मतलब हमारे ओरिजिनल लगन ने कितना स्पेस वो आगे बढ़ा है सिरफ एक स्पेस, जो स्वेम का ही लगन था, तो उसको कहा जाता है सेम लगन और हमारा जो नवमान स्का जो लगन है वो दोनों सेम हो गए उधारान के तोर पे, किसी का जलम टॉरस एसेंडेंट में हुआ है, वरश लगन में हुआ है और उनका नवमाशा भी वरश लगन का है, सेम लगन का है उसको कहा जाता है वरगोत्तम लगन, इसका मतलब क्या है आपके फिजिकल एक्सिंस ने यात्रा कौन सी करी है, आप से शुरू होके आप तक आप इसको ऐसा समझ सकते हैं इसका अर्थ क्या है देखिए जब भी किसी का वरगोत्तम लगन होता है वरगोत्तम एक स्थिती है जिसको हम लोग कहते हैं वो बहुत पावरफुल स्थिती है अगर इसकी बात करी जाए वरगोत्तम के उबर भी मैंने वीडियो बनाया है लेकिन फिर इसको आगे इनी और जीवन में कोई स्पेशल टाइप का कर्मा करने आये हुए हैं बहुत इंपॉर्टन्ट होता है क्योंकि वह हम ही पे केंद्रित हो गया ना क्योंकि हमारा लगन मेश है नवमांस भी मेश हो गया इसका मतलब है चेंजिस नहीं हुए बहुत कुछ जादा हम से शुरू हो के हम नहीं पर खतम हो रहा है तो हम कुछ कोई इंपॉर्टन्ट कार करने आये हैं अब अपने आपको स्वैम को लेके करने आये हैं अच्छा डिफरेंट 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 इस चीजों को समझा सकते हैं जैसे मेश लगन में कोई यातक की उत्पत्ति हुई है और उसका मेहने आपके दौारा कार्वे होना बड़े दुस्सहासी कार्वे यह सब देखिंए उस और इंडिगेट कर सकता है पताने कौन सा व्यक्ति जीषियवन में बहुत बड़ा सरजंग बनने आया हुआ हूँ मेश लगन में जो पैदा हुआ है पताने कौन सा व्यक्ति कोई बह के उपर है वरगोत्म लगन है तो कोई ना कोई स्किल लास्ट लाइफ से या पूर जनम से आप जरूर लेके आए हैं उस लगन के अकार्डिंग जो की वरगोत्म हुआ है वो राषी आपको बताती है क्यों वो स्किल आपके अंदर की लेकिन अच्छे तरीके से जो आपको काफी बड़े-बड़े रिजल्ट्स प्रदान कर सकता है छोटी सी बात है कि किसी छोटी सी कंपनियों को हम उठा के जो डेड़ कंपनी हैं हम उनको एकदम से एक्सपांड करके मल्टी बिलेले कंपनी बनाए दे रहे हैं तो ये भी एक देखिए बहुत बड़ा कार्व छेत्र हो गया इस तरीके से कोई स्किल जरूर लेके आता है आदमी जब उसका लगन वर गोत्तम होता है तो अपने जीवन में बहुत कुछ अपने उपर फोकस होता है सेंटर नहीं कहूंगा हाँ अपनी धुनका व्यक्ति होता है एक उसकी अपनी परसनालिटी होती है एक उसका अपना एटिटीट होता है जो कहीं बार उसको बहुत शुब रूप से अगर ये काम कर रहा है तो कहीं बार उसको बहुत आगे भी ले जाता है और कहीं बार उ बढ़िया यह सारी चीजों में अच्छा हो गया नहीं ऐसा नहीं है बिलकुल वर्गोत्तम लगन मान लीजिए आपका उधारान जैसे मैंने दिया मेश लगन का है अब ऐसा आदमी बहुत जादा एडवेंचरेस्ट बहुत जादा लीडर्शिप बहुत जादा दुस्ताहसी बढ़िया काम करने वाला इनोवेटिव एनर्जेटिक बहुत सारा अब यह इसको हम शुबकार में अगर लगा रहे हैं तब तो यह जीवन की हमको उचाईयों तक पहुंचा देगा और अब यहीं अगर हम इसका गलत इस्तमाल कर लेंगे तो जो मेश लगन के अंदर इतनी भी प्रॉब्लम्स है मान लीजिए रिलेशेंशिप इशूस हैं या बिना सोचे समझे फांद पढ़ना किसी चीजों में और उसके बाद नुक्सान हो जाना ग्रोध से अपना सत्यानास करा लेना तो देखिए वरगोत्तम लगन यह भी इस्तमाद कर सकता है कि भाई मेश ल दबल रामी हो गया उस चीज़ के लिए कि भाई दबल इंपाक्ट दे रहा है हमको और क्रोध और चीज़ें और अपने आप में देखने वाला वो दूसरे की अब सुन ही नहीं रहा अब वो ऐसे व्यक्ति हो भाई या वो सुनेंगे ही नहीं चाहिए अपना नुक्सान हो रहा है फायदा हो रहा है वो नहीं देखेंगे तो एक तरीके से बहुत कुछ अपनी परस्नालिटी पे बहुत जादा वो फरक डाल देता है यह जो वर्गोत्तम लगन होता है गुड और बाड दोनों चीज़ों के लिए हां वर्गोत्तम लगन जो होता है वो आयू के या लॉंजिविटी के लिए पराशर रिशी ने कहा है बहुत अच्छा माना जाता है जिनका लगन वर्गोत्तम है मतलब लगन भी उसी रासी का और नवमांच भी में भी जो फर्स्ट हाउस है वो भी उसी रासी का तब आप मान के चलिए कि यह दीर गायू का सूचक है ले है नहीं कता ही नहीं मैंने कहीं पत्रिकाएं ऐसी देखी है जिनमें उनकी बड़े नॉर्मल सी एज में उनका डिमाइस हो गया है वो पाल को प्यारे हो गए हैं उसकी वज़ा क्या देखिए वर्गोत्तम लगन का मतलब होता है हमारे अंदर सस्टेनेंस पावर अच्छा है क्या मतलब है जब हम अच्छा खाय पिएंगे हम सात्विक्ता से रहेंगे अच्छा बोलेंगे अच्छा अपने अंदर ग्रहन करेंगे तब हमारी सस्टेनेंस पावर जो है आत्मा की और शरीर की दोनों की बड़ेगी वृद्धी होगी अब अगर मालूम पड़ा किसी की पत्रिका में वर्गोत्तम लगन तो वर्गोत्तम लगन तो हो गया अब मालूम पड़ा उनकी पत्रिका में जो सेकंड हाउस का प्लानेट है लगन में सेकंड हाउस का प्लानेट जो है वो नीज का खराब प्लानेट के साथ बैठा हुआ है अब मालूम पड़ा है खा रहा ह पी रहा उसको डाइबिटी जो गए ब्लड प्रेशर हो गया वो फूल के मोटे हो गए अब आप कहेंगे कि ये वर्गोत्तम लगन का है इनकी तो उमर भई सौ साल की होगी तो बिलकुल कता ही ऐसा नहीं होगा देखिए सस्टेनेंस पे वो डिपेंड करता है तो अगर लगन पर गोत्तम है कौन सा हाउस सबसे ज़्यादा देखने वाला होता है उसके दूसरे वाला अगर उसका दूसरा घर आपकी पत्रिका में लगन से भी सेकेंड हाउस और नवमाश लगन से भी सेकेंड हाउस अगर वो स्ट्रॉंग है उस वहाँ पे प्लानेट शुप बैठे तब आप मानने चलिए कि लॉंजिविटी जो है वो गारेंटेड है कि आपकी जो उमर है वो सतर असी पच्चासी नबे इतने समय तक की वो जाएगी अदरवाइस प्रॉब्लम्स हो सकती है देखिए यहाँ पे तो जो बरगोत्तम लगन होगा वो बहुत स्ट्रॉंग होता है एक अपना नेचर होता है कुछ बहुत स्पेσιल करने आए होते हैं कोई स्किल होती है कोई पावर होती है वो उसको पहचान के उस और अगर बढ़ते हैं तो लाग उनको बहुत प्राप्त होता है ये जीवन का देखिये बदलाव है ये डारेक्शन है क्या डारेक्शन है अपने आपको समझना, अपने आपको जानना, प्रभू ने आपको क्या करने के लिए भेजा है, हर राजी के अपने गुन होते हैं, अब वरगोत्तम आपका वरश लगन है, वरश लगन के कोई जातक है, और वो मान दीजिए कि उनका लगन वरगोत्तम है, अब यहाँ पे क्य के लिए वैल्यू के लिए वैल्यू सिस्टम यह सब बहुत ज़्यादा उचा हो सकता है ऐसे जातक में बहुत कुछ उन चीजों के लिए वो कर सकता है देखिए वह इन चीजों को बताता है अचा अब दूसरा पॉइंट अगर आप माल लीजिए कि आपका जो लगन है वह बढ़ गया तो अब आपका लगन हो गया टॉरस को इसमें यह क्या शो करता है मतलब जो भी आपका लगन हो मालूपड़ा आपका लगन मिथून है उधारण के तोर पे और जो नवमांश लगन है वो बनके आ रहा है आपका कर्क तो इसका मतलब हो गया सेकंड प्लेस आगे दो स्थान आगे बढ़ गया हमारा लगन जो है नवमांश में दो स्थान आगे बढ़ा तभी तो सेकंड राशी जो है वो उसकी जो है नवमांश बनी है सिंपल इसको रखते हुए जहां पे भी आप देखेंगे तो यह देखिए अब यह क्या चीज़ शो करता है अब अग है आपका लगन जो है कि दो कदम आगे चल चुका है नवमांश में जैसे मैंने आपको बताया है कि आपका अगर लगन जो है वो मेश है और वो टौरिस साइन का या व्रश राशी का नवमाश remains यह नवाश यह अका सिंग लगन है اور आपका नवमांश जो है वो कण्या राश का है तो मतलब दो स्थान आगे बढ़ गया आपका लगना वुमांच में जाके अब ये क्या बताता देखिए ये दो तीन चीजें की और एफेक्ट करता है आपको अब पहली बात तो ये दो स्थान आगे बढ़ा है तो देखिए हमारे जीवन में financial security, family, हमारे positions, हमारा self respect, हमारा खाना पीना, sustenance हम क्या खाते हैं, क्या बोलते हैं, लोगों के सामने हमारी छवी कैसे रहती हैं, हम पैसे को किस हिसाब से देखते हैं, हम अपनी family के लिए क्या कर रहे हैं, responsibilities family को लेके, finance को लेके, हमारा उत्तरदाइत जो बनता है, बोलने के लिए, क्योंकि हम अपने घर परिवार को दर्शाते हैं, हम अपने घर परिवार की मानिताओं को दर्शाते हैं, जब हम बोलेंगे, अपने आपको present करेंगे, तो direction देखिए, कहा चेंज हो रहा है, आपका जनम सिंग लगन में हुआ है, और कन्या राशी का जो है आपका नवमाशा है, सिंग लगन शो करता है, प्रकार की माजनिमेटी को, Entertainment को, Enjoyment को, miraculous होना, बड़ा होना, power, strength, position, और अब कन्या लगन का नवमाशा मिल रहा है हमको, उससे नव रिजत स्थान का वह क्या शोक कर रहा है वो काही रहा ठीक है भाईया पावर पोजीसड रीसरेंट तो उम्चा बनो सब कुछ लेकिन किसके लिए रीज़्ी के लिए सिक्यूर्टी के लिए पैसे के लिए अच्छा बोल के बनो अपनी वैलीव पहty पहचानो तुमको रिस्पॉंसिबिलिटी घर की उठानी पड़ेगी अब सिंग लगन में पैदा हुए हो तो पावर पोजीशन अथौरटी में इतने अउचक या भौचक ना हो जाओ कि नवमाशा का जो तुम्हारा डिरेक्शन है वो जो शो कर रहा है उसको बिल्कुल भू आने ही वाली है जीवन में आप पूचेंगे हमारे जीवन में फ्यूचर में क्या होने वाला है तो अब सिंग लगन में कोई पैदा हुआ है और उसका नवमाशा जो है वो मान लीजिए कि कन्या का है सेकंड हाउस का उस जगा से तो अब वो कहेगा क्या है तो भई से खा रहे हैं क्या कर रहे हैं अधर्वाइस हमको प्रॉब्लम होगी क्योंकि वो सेकेंड हाउस है जो हम खाएंगे वही उस चीज को दर्शाएगा अच्छा इसको मैं अभी एक और स्टेप आगे अगर ले जाओं अभी मैं इसको आगे बहुत जादा नहीं ले जाओंगा मा कई बार वो प्रेम के और इन सारी चीजों में थोड़ा सा होते हैं कि आनंद लेने वाले होते हैं अगर उनको प्राफ्त हो रहा है अगर उनका मान लीजिए जो नवमाशा है को कन्या राशी का बनके आ रहा है उधारन के तौर पे अब वह यह भी बताता है कि किसी भी प्र प्राबलम यह सारी चीजे क्रियेट कर सकता है इस बात का दिहान रखना चाहिए तो जो सेकंड हाउस में आपका समझ लीजे जो लगन है सेकंड हाउस में जब वो प्रोग्रेस किया है इसकी हम लोग बात कर रहे थे तो सारे का सारा जो स्ट्रेंट है वो कहा रहने वाली है पोजीशन, फाइनेंज, फैमिली, पैसा, एथिक्स, मॉरल, वैल्यूज, आपका बाहर का लोगों की तरफ का नेचर, पैसा कमाना सारी चीजों से रिलेटिड वो सब आपके जीवन में आने वाला है तो अब अगर आपकी पत्रिका में लगन जो है उधरान के तोर पे तीन स्थान आगे चला जाता है नवमाश में जैसे की कैसे आपकी बत्र का में लगन है, आपका मान ली जिये करक और आपका नवमाशा बना कन्याका, तो जब करक से काउंट करेंगे कन्या तक तो पोजीशन आपी है वहां से तीन करक राशी, सिंग राशी और फिर कन्या राशी, कन्या राशी का आपका नवमांश बन गया, अब आपके जीवन में जो बदलाव हैं, या आपको जाना कहा हैं, क्या चीजे चेंज होनी हैं, वो आपको क्या दिखाता है, देकि आपके जीवन में दिखाता है कई आपको जीवन में दिखाता है आपके thinking process को intelligent process को बहुत दिमाग समझदारी ग्यान information technology इन सारी चीज़ों को दिखाएगा अगर आपका नवमांस जो है वो तीन स्थान आगे निकल गया है लगन से तो वो आपको क्या दिखाएगा यह सारी चीज़े दिखाएगा determination, willpower, hard work, अच्छा तरीके से decision लेने की ability अगर वहाँ पे चीज़े सुसजित हैं नवमांस में लेकिन वो दिखाएगा यही कि तुरंट-तुरंट काम करने की प्रवत्ति, quick decision-taking power, बहुत जल्दी चीज़ों में बोर हो जाना, एक restless energy जिसको कहा जाता है कई बार जीवन में एक uncertainty कई बार इतना ज्यादा हमारे जीवन में physical और mental उर्जा होती है कि हम उसको सही तरीके से handle नहीं कर पाते हैं और फिर गलत चीज़ों में उसका इस्तिमाल कर देते हैं हमारे जीवन में हमारे मित्र, हमारे बंदू, हमारी communication, हमारा लोगों के साथ वहवार, हमारे भाई भेन, ये सब important रहने वाले हैं जब हमारा लगन जो है वो तीन स्थान आगे नमाश में progress कर चुका होता है तो वो इन चीज़ों को दिखाता है hard work को, आपके efforts को, आपके mind को सही तरीके के decision लेने की और रखना भी दिखाता है क्योंकि कहीं ऐसी चीज़े आएंगी जहां पे जिनकी वजह से आप कह सकते हैं कि आपके मन में कुछ बुरा करने का, कुछ गलत करने का, कोई shortcut, कोई अलग तरीके की आदते, वो सब चीज़े देखी, वहाँ पे show हो सकती है, तो ये इन चीज़ों को represent करता है हमारे thought process को भी, हमारे mind को भी के कलको क्या वो अच्छा रहने वाला है, हम शुब decision लेंगे, सोच समझ के, या हम जल्दी बादी में कुछ ऐसे decision भी ले लेंगे, जो कलको हमारे लिए नुक्सान दायक हो सकते हैं, तो देखिए हमारा जब लगन advance किया, तीन स्थान आगे नवमाश में, तो वो हमारा ये सारी चीज़े दिखा रहा है, एक power देता है, एक strength देता है, आगे बढ़ना, एक growth, एक fanciness, एक जीवन में उत्सहा भी देता है, desire भी देता है, कही ना कही physical attraction भी देता है, जीवन लगन में चीज़ों के परती, ये आप जानते हैं, आपका लगन जैसे अगर तीन स्थान आगे नवमाश में बढ़ गए तब उस तरीके का हो सकता है, अब आपका sing लगन है, और आपका नवमाश में आ रहा है, कन्या का, तो आपके जीवन का focus कहा रहने वाला है इन इन सब तरीकों भी करता, कि हम बहुत self effort डाले, हम खूम महनत करें, एक individual तोर पे अपने आपको stand करें, rise करें, इन चीजों की तरफ देखी है, हमारा सारी motivation, determination, self power, self motivated होता है आदमी, दूसरों को influence करने लाइक भी होता है, self motivated भी होता है, self made होता है, hard working होता है, जिसको कहा जाए, बढ़िया determination, बढ़िया contact, technology में बढ़िया, information में बढ़िया, हर प्रकार की intelligence में बहुत जादा बढ़िया होता है, यात्राओं से उसकी धीवन में बहुत पाला पड़ता है, जिसे बहुत वो अपना लाब कर सकता है, तो ये एक बहुत major part of आपका life है, आप देखेंगे कि हा बापित हो जाना, ये भी show करता है, अब आपकी प्रक्तरिका में मान लेजिए, आपका लगन जो है वो, चार स्थान आगे चला गया, आपका मान लेजिए, आपका लगन है तुला लगन का, और नममाज बनके आता है, मकर लगन का, मकर राशी का, अब तुला लगन से जब आँगे लिएंगे मकड तक तो चार स्थान आगे हमारा लगन बढ़ गया है अब क्या शोग कर रहा है हमारे जीवन में हमारी दिशा को हमारी बदलाओ को हमारे जीवन के ट्रांसवर्मेशन को किस तरफ वो विसाइट कर रहा है तो देखिए उसमें एक भाग आता है कि भाई कहीं ना कहीं हमारी फैमिली हमारी मदर प्रॉपर्टीज इनर हैपिनेस इनर पीस सुख यह सब हमारे मेजर एरिया जीवन के बनने वाले हैं नवमान्स हमको यह चीज़ शो कर रहा है कि अगर वो चार स्थान आगे बढ़ गया है तो हमारे अंदर का जो ग्रोथ है स्टेबिल्टी है ग्राउंडनेनस है हमारे अपने जीवन के जो हैपिनेस है मदर है प्रॉपर्टी है हमारे जीवन के कई हैरिटरी चीज़े हैं जो हमारे साथ चली आ रही हैं कुल और खांधान से वो अच्छी और बुरी दोनों हो सकती है अगर वो हमारे नवमान्स में देखिए उसका लगन बनके आ रहा है इस तरीके से जैसे मैंने आपको उधारण दिया है कि आपका अगर लगन तुला है और आपका जो नवमांश है वह मकरका हुआ इसका मतलब चार स्थान आगे बढ़ गया तो यहां पर फोकस कहां रहने वाला है आपके जीवन में एक्चुल में सुख में हैपिनेस घर परिवार अपनी जीवन के हमको घर में घर परिवार को आनंद देना सुख देना उसी से रिलेटिड दुख या प्रॉब्लम्स वह अलग बात है व कही बार आप अपनी जीवन में कही चीजों को बड़ा अंदरूनी, बहुत गुपत रखना चाते हैं, कही बार आप बहुत ज़्यादा कोखिल हो जाते हैं कभान के लिए पबिलिक के लिए मासिस के लिए बहुत ज्यादा अवैलेबBER हो जाते हैं जैसे आप हैं और आप उसके लिए मतलब यह होता है कि थी कि हम पॉलिटिकम बहुत cerch आज संस्था हम उनके साथ जुड़े हुए हैं कहीं बार देखें ये भी शो करता है क्योंकि चार स्थान आगया अगर आपका नमाज पे चला गया है लगन वह ये भी शो करता है कि कहीं न कहीं से जीवन में हम मासिसे या सोशली बहुत जादा इनेक्ट हो सकते हैं हमारे क्या टैलेंट से हमारी क्या स्किल्ज हैं हमारे अंदर क्या इमोशनल स्ट्रॉंगनेस है हमारी क्या इमोशनल वीक्नेस है ये सारी चीजें जीवन में रोल प्ले करने वाली है जब हमारा नमाशा चार स्थान आगे चला गया है लगन से तो अब जब हमारा नमाश जो है पाच स् लीजे स्कॉर्पियो है और आपका जो नवमांस है वो बनके आया है मीन का तो इसका मतलब क्या हो गया पांच स्थान आगे चला गया हमारा नवमांस अब यहां पे कहां पे सबसे ज़्यादा इंपोर्टन्स जीवन की रहने वाली वाली है बच्चों के लिए प्रें रोमांस लव क्रिएटिविटी संतान विज्डम स्पेकुलीशंज समझदारी स्पॉर्ट क्रियेटिविटी होब्यिज यह सब आप जीवन के एक एंपोर्टन्ट प्ले करने वाले हैं आप इसको समझ लीजिए जैसे कि आपका नवमांशा यह है अब जैसे मैंने गताया 5 स्थान आगे चला गया आपको उधारान दिया कि आप का लगन जो है वह स्कॉर्प्रयों का है और और नवमांज हो गया आपका मीन राशी का इसका मतलब है पाथ स्थान आगे बढ़ गया हमारा नवमांज वो हमको क्या शो कर रहा है हमारे जीवन को किस तरफ ले जा रहा है हमारे जीवन में इंपॉर्टेंस आएगा प्यार का अब वो गलत और सही वो दूसरी बात है चार् यह सब रोल प्ले करेंगे जब हमारा लगन जो है नवमांज में अच्थान आगे चला जाएगा आपके अंदर कितनी प्रजणन छपता है फॉर्टिलिटी को भी शो करेगा यहां पर यहां भर फॉर्टाइल है इमाजिनेशन के नहीं है लक पोजीशन स्पेकुलेशन यह स सब आप जा सकते हैं इसकी वज़ा से प्रॉब्लम हो रहा है यह इससे आपको फाइड़ा हो सकता है यह आपका रूट है यह आपके बादरां है जीवन के यह आपके direction है जीवन के यहां आप देखिए जा सकते हैं आपका नवमाशा आपको उस तरफ लेके जा रहा है तो यह सारी चीजें आपको बताता है आपकी learning आपकी advisory आपकी counselling आप लोगों को किस प्रकार से counselling कर रहे हैं advice दे रहे हैं क्या सलहा दे रहे हैं खुद क्या सीख रहे हैं यह आपका जब पंचम स्थान में आगे जाएगा बताता है आपको future का planner बनाता है finance से relate करता है बहुत innovative बनाता है अपने जीवन में उचे पद की तरफ ले जाता है सरकारी पद की तरफ ले जाता है यह देखिए आपका लगन जो और पांच नवमाशा आगे अगर निकल गया है उधान का मतलब जो मैंने बताया था आपको कि मानलीदीये कि आपका लगन जो है कर्क का लगन है और आपका नवमाशा बन गया Scorpio का या वरशिक रसी का तो कर्क लगन से जब आप Scorpio तक गिनेंगे तो कितना हुआ पाच स्थान आगे तो जब पाच स्थान आगे हमारा नवमांस होगा तो देखिए हमारे जीवन के में थीम में क्यारेक्टर में चीजें कहां जाने वाली हैं इसी तरफ जो मैंने आपको बताई हैं अब जब आद्व की पत्रिका में लगन आपका छे स्थान आगे निकल जाए जैसे की उधारन के तौर पर आपका जनम हुआ है कन्या लगन में और नवमांस आपको प्राप्त हुआ है कुम्ब का तो वह सिक्स्थ थान आगे होगे जब कन्या से आप कुम्ब तक गिनेंगे अपनी बत्रिका में तो आप देखेंगे कि हाँ छे स्था करके आगे छे स्थान आगे प्रोग्रेस करके गया है आप इसको ऐसा सोच सकते हैं तो अब यह क्या शो करता है यह शो करता है जीवन में भारी हाड़ वर्क रिस्पॉंसबिलिटी पैसा फाइनांस ग्रोथ यह इंपोर्टेंट रहने वाले हैं हां इसमें आप्स्रक्शन इसमें कई बार देट शो करता है उधारी रिन बिमारी यह शो करता है लोकई प्रॉबम्स किसी प्रिकार का कानों इध्यक्रायगण censate रोग ये सब शो करता है दुश्मनिया वो शो करता है साथ में फाइनांस शो करता है साथ में ग्रोथ शो करता है साथ में एक फाइटर शो करता है जो हमेशा अब्स्ट्रक्शन को परशानी को कष्ट को दूर करके आगे बढ़ने वाला हो ऐसा जातक भी हो सकता वह कोई डॉक को आगे बढ़ा रहा हो या में मोटिफ देखिये होने वाला है उसका ग्रोथ सेग्मेंट पैसा ये सारी चीजे लेकिन हाँ ये उसको साथ में मिल नहीं है चीजे परशानी के रूप में मिल सकती है जैसे मैंने आपको बताया रोग घंजट ये सारी आ सकती है कई बार कई ची हमारे जगह में लोगों से लड़ाई बहुत हो जाती है जो हमारा वर्क होता है वो बहुत आडिनरी हो जाता है हमको बहुत रूटीन वर्क करना पड़ जाता है हार्ड वर्क करना पड़ जाता है हमको वो कार बार बार करना पड़ जाता है अपने जीवन में अब जो कह जा पाएंगे और अगर जल्दी बाजी करेंगे यहां पे कि हमको growth मिल जाए, finance मिल जाए, चीज़े हो जाए, तो वहां पे चीज़ें उलट जाती है, उलटा जाती है, हाँ, यह जरूर है, यह चालिंज को कबूल करने वाला होता है, स्विकार करने वाला होता है, ऐसा जाता है, अच्छी तरीके से अगर देखाए जाए, और अपने दम से जीमन को आगे बढ़ाने माला होता है, कोई परशानी आजाए, उसको आगे ले जाने माला होता है, वो एक यह spirit को भी show करता है, fighter, एक challenge लेने माला, कोई भी परशानी आजाए, मैं उससे निपट लूँगा, यह भी show करता है, कहीं बार life में देखिए, problems भी आएंगे, जगड़े भी आएंगे, जिवन में कोई बहुत भारी आप जिसको कहा जाए, obstruction आ सकता है, जिसकी वज़ा से बहुत भारी फेर बदल हो सकता है, life में, वो कुछ भी हो सकता है, घर, परिवार, जड़ाई, जो जाना, कहीं से कहीं चले जाना, यह सारी चीजें जीवन में हो सकती है, अब अगर आप की पत्रिका में मान ली जगड़े, लगन जो है, साथ स्थान आगे चला गया है, नवमांश आपका, अब उधारन के तोर पे, Immediately हम आपका लगन लिखा हुआ है, कर्क, फर्स्ट में लिखा हुआ है मकर इसका मतलब क्या हुआ करके से जब आप मकर तक की काउंट करेंगे अपने लगण में तो आप देखेंगे साथ स्थान आगे है वो तो अब आपका जो नवमांश है वो सेवन प्लेसिज आगे साथ स्थान आगे बढ़ जा आपके लाइफ का पैटर्न रोल बदलाव चेंज ट्रांस्वोमेशन दिशा क्या होने वाली है मैरेज मैरेज से सुख मिल सकता है या दुख मिल सकता है वो एक अलग बात है पार्टनर्शिप एक बैलेंजड लाइफ एक जीवन में शांती पीस डिपलोमेसी बिजनेस विदेश फॉरें अच्छी तरीके से लोगों के साथ संबंद बनाना जीवन में मटीरिलिटी को स्पिरिच्वालिटी को दोनों को बांद के सही तरीके से चलना मध्य में इसको कहा जाता है कि एक एक बैलेंस जो होता है जीवन में कहीं बार हमारे जीवन में यह फिसीकलनेस को सेक्स को इन सारी चीजों को भी दिखाएगा लोगों इन वाली सारी चीजों से भी उनको होके निकलना पड़ सकता है अच्छा या बुरा जैसे मैंने कहा है वो देखिए ओवरॉल चार्ट बताएगा लेकिन मैं आपको क्या बता रहा हूँ थीम डिरेक्शन आपके जीवन में जाने कहाँ वाला है foreign business partnership नौकरी भी है तो भी एक बहुत balanced attitude में foreign companies हो सकती है उसमें आप बड़े diplomatic skills होते हैं management में business management में इन सब चीजों में दक्ष होते हैं एक सुन्दर advisory role में आप काम कर सकते हैं दोनों पक्षों के मद्ध में जो एक balance बना के चलने वाला होता है एक mediator जिसको कहा जाता है इस तरीके का आपका जीवन में role होना चाहिए नहीं है तो वो एक अलग बात है लेकिन यहां पर कहीं परकार के issues भी face आते हैं यह देखिए एक मारक स्तिती भी होती है marriage, business, नौकरी, विदेश जाना, बाहर जाना, सामने वाले से धोका मिल जाना, स तो बहुत भारी रिवरसल जीवन में शो कर सकता है, कुछ चीज़ों को लेके कभी विभा हमारे लिए बहुत घातक साबित होता है कई लोगों के, उनके लिए मारक ही स्तिती हो जाती है, कई बार स्वेंबो अपनी हरकतों की वज़ा से business उबा दिया, खाने बीने में लगा दिया, स्तिरी में लग गए, ऐसी आदतों में लग गए, वहां खराब हो गए, फॉरण गए, वहां हमने खराबी कर दी, परचानी कर दी, हम इन चीज़ों से अपने आपको मारक स्तिती में ले आते हैं, अधरवाइस जब सुन्दर स्तिती में हो, एक responsible विखती, किसी के लगाए नहीं, पैसा कमाना है, diplomatic से, manubilative से, adjustable होते हुए दुनिया में चलता है, विभा में भी बहुत adjustment करता है, partnership में भी बहुत adjustment करता है, सब लोगों को साथ लेके आता है, एक chairman सरीखा होता है, जिसके नीचे 20 लोग काम कर रहे हैं, तो यह वाला attitude होता है आपका, इस लिए भी बहुत perfect होते हैं, अगर chart वो बता रहा है, तो नहीं तो point में आपको जो बता रहा हूं कि आपका जीवन में नवमान्स है, वो क्या direction बता रहा है, यह सिरफ, आप कह सकते हैं, 5% भर है, जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं, और तो इसके आगे बहुत ज साथा चीजें इसी से related में होती है, जो लगन और नवमान्स को match करके बनती है, कि हमारे life का क्या direction है, क्या दिशा है, हमको किधर जाना चाहिए, तो वो इसमें जरूर से होता है, अब हम लोग बात करेंगे, जब जो हमारा लगन है, वो 8 स्थान आगे पहुंच जाता है, मान लीजे तुला लगन में, और उनका जो नवमान्स है, वो वरश लगन का है, तो इसका मतलब 8 स्थान आगे हो गया, अब जब 8 स्थान आगे नवमान्स होगा, वो क्या चीजे शो करेगा, बहुत बड़े जीवन में बदलाव, बहुत बड़े transformation, बहुत sudden transformation, बहुत up and down, जायद हमारे विवा के बाद हो जाएं, जिसको कहा जाएं, बहुत बड़े बदलाव, वो शुब बदलाव भी हो सकते हैं, और खराब भी हो सकते हैं, सिर्फ खराब होंगे वो नहीं मैं बता रहा हूं, शुब बदलाव भी हो सकते हैं, बहुत बड़े transformation होते हैं, विवा क के बाद सस्राग पक्ष से घर परिवार वालों के साथ उनके मिल के अपनी लाइफ पार्टनर के थुरू जीवन में आदमी को इतना सुख आनंद लाब मिलता है कि वो यह सोच नहीं सकता यह शायद उसके पूर जनों जर्मों के जो है करम होते हैं जिसकी वज़ा से उसको इतना सुंदर लाब प्राब्त होता है अदर्वाइस कई स्थितियों में देखा जाता है जब लगन का स्वामी जब लगन जो है आपके पतरिका में मेश और नवांस जो है चमा करिएगा जब आठ स्थान आगे बढ़ ज करती हैं उसको जीवन में या मृत्युत तुल कश्ट उसको जीवन में अपने देखना पड़ा जाता है कहीं लोग रिसर्च फिलोसोफी सीगरेटिव एजनसी में कोई अकल्ट में एस्ट्रॉलिजी में घ्यान में धरम में गूरता में तंत्र में मंत्र में विद्या में इ आपने आपको बढ़ाते हैं को रिसर्च पीएजडी बहुत विदेश इन सारी चीजों में भी शो करता है अगर आपका नवमाश आठ स्थान आगे चला गया है लेकिन हाँ जीवन में बदलाव बहुत शो करता है और वह इतना बड़ा बदलाव होता है जो जीरो से लेके ह ऐंडरेट तक वाछा किसी के जीवन में हो सकता है उसकी बुरी प्रवत्ती का हो उसकी आदते बुरी हो लिकिन बाद में शर्टली उसके जीवन में ऐसा होगा कि वह साधू व्रत्ति हो जाएगा उसके जीवन का जो पापत्त है वह ध्वंस हो जाएगा और बाद में उसका जीवन जो है वो एक साधू सरीखा सन्यासी जैसा अपने आपको तपस्या में लगा के जो है बिल्कुल वो गला के जिसको कहा जाए तपाक है अपने आपको वो उडागर करके बाहर ले आता है इस तरीके का व्यक्ति तो जितने भी इंवेंटर्ज हैं एक्स्प्लोरर्ज हैं साइंटिस्ट हैं वो भी इन चीजों को शो करते हैं जिनका नवमाज एर्थ स्थान आगे चला गया है या इतने बड़ा चेंज कर देंगे अपने जीवन में कि जैसा के घर परिवार समाज में किसी सोचा नहीं होगा कि ये वेक्ती ऐसा कुछ कर सकता है और अगर रॉंग साइड में देखा जाए तो उल्टा सीधा खाना पीना आदते शराग जेल शादी में प्रॉब्लम डाइवोर्स डेथ अप एंड डाउन जीवन में बिमारी हेल्थ प्रॉब्लम्स किसी ना किसी प्रका कहीं फाइंज ये लग रहे हैं यहां बेभी सेक्शियल इशूज आते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफैज ये सारी चीजें ये हमारा नवमांच जो आर्ट स्थान आगे बढ़ गया है वो बता रहा है कि किन किन चीजों की वज़ा से हमारे जीवन में प्रॉब्लम आ सकती है और क्या क्या हमारे जीवन के डिरेक्शन्स हो सकते हैं फॉरन सेटलमेंट फॉरन जाना इलिनियेट हो जाना बिल्कुल लोगों से अलग हो जाना प्रतक हो जाना वो ये सब चीजें देखिए शो करता है इंक्ल्यूडिंग बहुत बड़ा संत महात्मा रिसर्च पढ़ाई टीचर ग्यानी वो ये सब चीजें शो करता है विवा में सुख या लाब बहुत जादा या आप यू कह सकते हैं विवा के बाद जो है बिल्कुल पूर्ण बंटा धार जिसको कहा जाता है अब जब आपका लगन नौ स्थान आगे बढ़ जाता है अब उधारान तो जब आप व्रशिक लगन में जनम लिया तो आप देखेंगे कि आपका कर्ग राशी तो पढ़ती है नाइंत स्थान आगे नौवे स्थान में पढ़ती है और यही राशी जो है वो नवमांच लगन में हमारी 1 राशी बन गया यह तो इसका मतलब होता है कि हमारा लगन जो है नवमांज में नौ स्थान आगे बढ़ गया है अब वो क्या शो करता है अब आप इससे एक इमेज प्राप्त कर रहे हैं एक फ्यूचर ट्रेंड प्राप्त कर रहे हैं इस वीडियो से आपका कहां पे देखिए जाके जुकाव होगा अब आपका जनम ब्रशिक लगन मे हुआ है सुनिये का देखिए ये एक दूसरा एस्पेक्ट है आपका जनम हुआ है व्रशिक लगन में आप मालूम पड़ा जब से आपने जनम लिया है वो तब से ठीक है तब से आप बड़े ग्यानी हैं समझदार हैं वो सब तो ठीक हैं लेकिन अंदर से बड़े अंदर से हैं उसके भी आप मास्टर हैं अब आपका नमांस बनके आ रहा है नौ स्थान आगे चला गया वो नमांस आपका बनके आ गया करक तब आप देखेंगे के अच्छा भाईया अब जीवन तो हमारा जाने वाला है लर्निंग फिलोसफी गुरू तीर्थ पढ़ाई खुद भी लर्निंग करना सीखना ग्यान लेना एडवाईसेज कंसल्टेंट गुरू रूप में एडवाईसेज शुब व्रत्ति शुब विज्दम इस तरफ हमारा जीवन जाने वाला है आगे की तरफ तो आदमी को समझ आता है कि हम ज लगन का आपका मान लीजे की नवमाशा बनके आ रहा है नौ स्थान आगे तब आपको बता रहा है कि कोई गुरू विद्या पिता रिसर्च फॉरण इन सारी चीजों में आगे पढ़ना क्रॉस कल्चर पढ़ाई करना समाज को समझना विश्व को समझना लोगों में विस् अचार करना प्रसार करना बुद्धिमत्ता विज्डम आपके ट्रैडीशन लौ मंदिर धरम यह सारी चीजें आपके जीवन का एक अभिन अंग होने वाली है फॉरिंड अंग्रेजी वेस्टनर्स लोग बाहर के लोग यह सब आपका एक रूटीन है जीवन में कलको आपके साथ होने वाला है तो हम पहले अगर यह बात माल लेते हैं 18-16 साल में अपने बच्चे के लिए देख रहे हैं या स्वेम के लिए देख रहे हैं तब हमको पता चलता है कि अच्छा हमारे जीवन में यह खेल होने वाला है कलको नमाश में हमको फॉरण भी बता रहा है लो और मास्टर्स कर लो डॉक्टर बन जाओ फिलोसफर बन जाओ ग्यानी बन जाओ कंसंटेंट बन जाओ डीन बन जाओ यहां यह सब बातें चल रही हैं हमारे नवमाशा में तो जुकाओ किस तरफ हो रहा है सप्ड़ाई ग्यान पिता गुरू नौलेज फॉरन इस सब चीजों की तरफ देखी हो रहा है लोगों हमारे जो जीवन में हमारा पास्ट लाइफ का जितना भी एक्सपीरियंस एक गुड डीड्स है उसको बाहर लेके आना हमारा जो पुराना हमारी जो वंस चला आ रहा है उसके नाम को स्टैंड करना उसके नाम को रखना उसके अनरूप चलना अपने कल्चर के आप से हमेशा कहते हैं लोग अबाइडिंग स्टूडेंट है तो लोग वैडिंग सिटिजन हैं तो हम उस तरीके से काम करने वाले हैं लोग की फिल्ड में इन फिल्ड में तो देखिए वह हमको इशारा दे रहा है नवमांश के आपके जीवन का कहा स्तरोत रहने वाला है अब आप अंदर से चाहें पैसा कमाएं आनंद लें आप मालूम पड़ा कोई उल्टे सीदे कारों में लगे हुए शराब नशा सेक्स इन सब चीज़ों में आप हैं लेकिन आपको मालूम है कि आपका यात्रा कहा है आपको ग्लिंस मिल लई आपके नवमाशा से अच्छा ह हमारे जीवन में हमें जाना यहां है नहीं तो हमारी सब्क्राणासी है हमको अपने गुरू बिता ग्यान समझदारी पढ़ाई नौले तीर्थ यह सारी हमारे जीवन का मेंन मोटिव है सात्विक रहना माता पिता बड़ों को गुरूं को जितने और बड़े लोग हैं स्पार्णासी ठाणि के लिए धर्मा ःस्ट्टूशन के लिए हम जड़े हुए हैं अर्ड़े जड़े हुए हैं उन चीजा रहा है तो हमारा वहां जा रहा है हमारा oaspect 12 हमें ओर ताश của twस экспou'll के तो हमें समझ के आना शाहिए कि नहीं है ये तो हमारे जीवन का रास्ता नह इसका मतलब हमारे जीवन का तो रास्ता नाइं था उसकी तरफ से जा रहा है क्योंकि हमारा नवमान्स जो है वो नौस थान आगे चला गया बता रहा है कि अगर इस तरफ जाओगे तो तो ठीक रहोगे यही तुमारा यात्रा है यही तुमारी रास्ता है नहीं तो हम कुछ ग आपका लगन है मान लीजिए वरशिक या स्कॉर्पियो और आपका जो नवमांश है वो हो गया लियो तो जब आप स्कॉर्पियो से लियो तक गिनेंगे तो वो दस थान हो गया आगे हो गया तो आपका नवमाशा बनके आगया लियो अब ये क्या बताता है जब दस थान आग आदमी लगा रहता है अपने काम के प्रती बड़ा प्रॉस्प राइटेस होना सही तरीके का काम करना जिसको कहा जाए ना दस थान आगे चला गया और दस थान होता है मान सम्मान का हम अपने बाहर जीवन में सोशल में किस प्रकार की छवी प्रदान करते हैं अब उसके उपर बात आ गई है जो हम काम करेंगे वहां बाहर वाले लोग उन चीज़ों को अनुसरन करेंगे देखेंगे उसी हिसाब से च चलाना है उसमें पूरा परिवार हमको देख रहा है पूरा समाज हमको देख रहा है तो दस्वे स्थान में जब नवमाश मतलब दस थान आगे बढ़ जाता है तो क्या शो करता है किसी विशेश प्रकार की स्किल काम करना प्रोफेशन जिनरोसिटी चैरिटी उचापत पावर अथारिटी पोजीशन इन चीज़ों को शो करता है स्किल्स डेडिकेशन हम कितने जो है अपने महारत से काम करते हैं कितने सारे काम करते हैं जीवन में लोगों के लिए क्या काम करते हैं समाज के लिए क्या काम करते हैं इस तरफ देखिए चीज़ें लेके जाता है ह हमारे समाज के लिए घर के लिए परिवार के लिए हमको responsible रहना है काम करना है पैसा कमाना है growth करनी है उचा जाना पूजीचन नाम फेमेस अचीवमेंट गोल्ड डिजायर्स इस तरफ देखिए हमारा पूरे का पूरा नवमाज हमको वो शो कर रहा है अब इसका मतलब यह नही ही है आप यह कहें परिवार की जगा नहीं होगी क्या इसमें परिवारी के लिए तो आप से काम कर रहें हैं अगर धार्मिक नहीं है साहिक नहीं अंदर से आप कर सकते हैं एसा काम करेंगे ना जब 10 त्थान आगे नवमाजा चला गया फिर इसका मतलब तो यह कोई आदमी चोरी चकारी का भी काम करेगा ब्राइब लेगा यह लेगा उटे सीधे पैसे लेगा गलत तरीके से पैसा कमाएगा तो वो नहीं है वो यह बता रहा रहा राइटेस काइंड ओफ वर्क प्रोफेशन जो धरम से जुड़ा हो जि इसमें सब चीज़े आगए कि नहीं आगए कि हां हमको धरम से भी रहना है भाईया सात्विक पैसा कमाना है लोगों की मदद भी करनी है चैरिटी भी यहां पर करनी है दसमस्थान यह भी बताता है सुएम काम करो दस लोगों को और काम में लगाओ यह आपकी जिनरॉसिटी है वहां जहां लोगों के साथ हम काम कर रहे हैं वो यह भी बताता है कि हमें लोगों के साथ क्या एटिट्यूड रखना है एक पिता का एक बॉस का अगर आप बॉस हैं तो एक पिता रूप में होने चाहिए उनको समझाना है अपनी अभीमान अपनी इगो यह सब पीछे र अब आपकी पत्रिका में जो आपका लगन है वो मालूब पड़ा स्थान आगे बढ़ गया है उधारन के तौर पे जैसे आपका मान लीजे की लगन है कन्या आपका लगन है और आपका नवमांस जो है वो बनके आ सब्सक्राइब कर फुद्ट करक लिखार है तो अब क्या हो गया एक बढ़ आप जब कंया से करक राशी तक बढ़ेंगे तो 11 स्थान आगे आपका नवमांस चला गया अब यह क्या शो करता ये फिर से शो करता है जीवन में हमारे growth को, desires को, पैसे को, sociability को, group को, बड़े भाई को, हमारे ambitions को, हम जीवन में क्या चाहते हैं, किन लोगों के साथ मिलना चाहते हैं, किस परकार का आनन्द लेंगे, किस परकार का आनन्द लेना चाहिए, किस परकार का आनन्द ले रहे हैं, बड़े groups, बड़े projects, बड़ा social, हमारा outlook, बाहर विस्तार फैल के काम करना, लोगों के साथ काम करना बता रहा है, अब आप अपने जीवन में सोचेंगे, कि हमारा मन है, अकेले हमें काम करने का, अब आप करना माशा 11 स्थान आगे बता रहा है, लोग, public, socialization, बड़े लोग, group, projects, बड़े बड़े काम, फैलाव वाले काम, विस्तार वाले काम, जो आपको आगे बढ़ाएंगे, मदद करेंगे, ये आपका एक rhythm है, ये आपका एक routine है, वो आपको फाइदा परदान करने वाला चाहे, आपको मर्टी नाशनल कंपनी में काम कर रहे हैं, तो सो लोगों के स है, जो सो लोगों के through होके जाता है, वो भी देखिए, वो इशो करता है, लेकिन यहां पे भी देखिए, हमारे अपनी growth, हमारी अकांगशाएं, हमारी चाहें, वो किस तरफ जा रही हैं, वो जीवन में, हमारा 11 स्थान आगे है, तो वो desires हमको कौन सी desires हैं, खाना, पीना, कि सारी चीजों की और भी देखिए, वो इशारा कर रहा है, वहाँ पैसा लगाना, अंदा दुन पैसा खर्टा कर रहे हैं, चीजे खरीद रहे हैं, पैसा खरीद रहे हैं, वहाँ सब तो जाएगा ही देखिए, क्योंकि ये growth का, wishes का, desires का, ambitions का, उस तरफ को roll बता रहा है, आप का नवमाशा जो आगे बढ़ गया है, लेकिन मैं आपको ये वता रहा हूँ, कि wishes में, growth में, desire में, ambitions में, क्या चाहिए, उसको जरूर आखिये life में, क्या चाहने से आपके जीवन में सुखाएगा, शान्ती आएगी, लाब होगा, संतान कल को अच्छी होगी, ये सारी चीज दुन दौड़ में दौड रहे हैं, किस growth की और किस recognition की तरफ हम दौड रहे हैं, ये जरूर, हम बीस लोगों को साथ में लेकर आगे चल रहे हैं, फिर आगे बढ़ रहे हैं, हम अपने आप आगे बढ़ते हैं और गुरूप का सहारा ले रहे हैं, उनको सीड़ी की तरा इस थ्रस्ट कहा रहने वाला है अमबिशन्स में गोल में डिजायर में पैसा में आगे बढ़ने में इंजॉयमेंट में घूमने में फिरने में बड़ा भाई लोगों के साथ अटाच्मेंट्स में चीजों में अब उसमें हमारा जीवन बीतने वाला है और उसी की वज़ा से हैं वो कौन से आपके होप सही हैं ये जानना चाहिए वाई किस चीज का होप कर रहे हैं क्या मिलने माला है ये भी तो देख लीजिए ये उस और इशारा करता है अब आपका लास्ट में लगन बारा स्थान आगे ट्राइविल कर गया है उधारन के तौर पे आपका लगन है काउन करेंगे सिंग तक तो आपको मालव पड़ेगा बारा स्थान आगे आने का क्या मतलब हुआ कि देखिए जीवन में कहीं न कहीं कोई losses जीवन में कहीं न कहीं expenditure जीवन में कहीं न कहीं कोई धर पकड़ police hospitalization जीवन में कहीं न कहीं imaginations जीवन में कहीं न कहीं independence हमारे जीवन में foreign बहर रहना अलग रहना एक अपनी अलग दुनिया वसाना फ्री होके काम करना boundary less जीवन जीना जिसको कहा जाए उस तरीके का भी एक rhythm जा रहा है देखी बारवे स्थान में आगे आपका नव माशा बढ़ चुका होगा यहां पे वो कई चीजों की ending दिखाएगा खात्मा दिखाएगा आपके life में कहां कई प्रोजेक्ट्स कहले है रिष्टे कहले ही चीज़े कहले ही खुका libert कहले ही कहता hearing काई कि चीजों की life में यहां एंडिंग बताता है अगर आपका नवमांस जो है वो बारवा बारा स्थान आगे निकल के आता है तो कहीं प्रकार के लॉस इस और यह सब बताता है हाँ स्पिरिच्वालिटी में आगे बढ़ना मेडिटेशन योगिक क्रियाज स्पिरिच्वल क्रियाज प्रभू से मिलन एक गुरू एक फिलोसफर एक ट्रावलर एक जो दुनिया को ब्रहमन करना चाता है एक अजार जिसको स्वतंत्र जिसको कहा जाए पक्षी की तरह अपने जी बंदना चाता है इस प्रकार देखिए चीजें इशारा कर रही है आपको अगर आपका नवमाज 12 स्थान आगे बढ़ गया है जीवन में कई बार असमें कई रिष्टे टूड़ जाना चूड़ जाना दूर हो जाना आपका स्वेम बहुत दूर रहना कई बार बड़ी वेर करना पड़ेगा कहीं प्रकार के त्याव सैक्रिफाइस के लिए तयार रही है कहीं चीजें लाइफ में छोड़नी पड़ेंगी तब जीवन में आगे व्रद्धी हो पाएगी कहते हैं ना कि अब इस चीज़ को छोड़ो और आगे बढ़ोगे तभी आगे बढ़ पाओगे ये चीज वो शो करता है अब वो क्या चीजें हैं आदते हैं विभासे रिलेटेड प्रॉब्लम हैं क्या चीजें हैं कोई रिष्टे ऐसे हैं जो छोड़ के आगे बनना पड़ता है हमें कहीं दूसरी जगा जाकर इस्थापित हो जाना पड़ता है वो सारी चीजें यहां पर देखिए कई बार कर्मा भी बहुत बुरी तरीके से पेश आ सकता है कोई पास लाइफ का कर्मा यहां पर हमको बहुत भारी चोट पहुंचा सकता है पनिस्मेंट के रूप में मैं कह सकता हूँ जो कहीं बार हमको हेवी कार्मिक डेट पे करना जीवन में लोगों का चले जाना या स्वेम हमारा खुद का बहुत आगे चले जाना अबस्य हीलिंग कापैसिटी साइकिक कापैसिटी अबिलिटी जिसको कहा जा वो चीजें होना माध्यम एक गुरू का जैसे मैंने बताया है आपको एक हीलर एक इमाजिनेशन वो सारी चीज़े होती है लेकिन हाँ ये स्थान में कहीं बार पेन से रिलीफ होना बताता है पे इसको कहा जाए अब वो मुक्त है इसको ऐसे कह सकते हैं मुक्ती की तरफ भी कहीं लोग जाने का प्रयास करते हैं एक ऐसे घर में रहते हैं कि स्वेम इन्वाल्ड नहीं है काम करें अब ये भी उनको सूचक है इस बात का भाया घर परिवार समाज में रह रह रहो इन्वाल करता हूं ये वीडियो आपको समझ आएगा अब आप अपने लगन को और नवमाशा को देखिए कितने पोजीशन आपका नवमाशा आगे है वह आपको क्या बताता है करने के लिए जीवन में वही आपका डारेक्शन है लाइफ में वही आपका रोल है और आपको स्वेम सेक्शन में कोशिश करूंगा उसका उत्तर आपको अवश्च से प्रदान करूं वीडियो कैसा लगा राय अवश्च दीजिएगा राधे राधे जैसी कृष्णा